नमस्कार मित्रो आप सभी का नरंद विश्यो करमा यूट्यूब चैनल में मैं नरंद विश्यो करमा हर दिख स्वागत करता हूँ आज हम इस वीडियो में देखेंगे किलास नाइन थे ब्लूप्रेंट किलास नाइन थे में कम किये गए टॉपिक्स बिसाबस्तू लेशन बाटिकरम अध्याय यह सलीवस आज हम इस वीडियो में इस टॉपिक की जानकारी देंगी हम जो जानकारी दे रहे हैं आपको वर्तमान ब्लूप्रेंट के अधार पर दे रहे हैं कि इस वीडियो प्रेंट में आँगे चलकर कोई भी परिवर्तन होगा तो उस पर हम सबसे पहले आप तक वीडियो पहुंचाने का प्रयास करेंगे कि इस आप क्लास नाइन से सम्मंदित कोई भी जानकारी पीडियक की रूप में चाहते हैं तो हमारे टेलिग्राम चैनल नरंद विश्यू करमा को जोईन कर लेजिए हमारे टेलिग्राम चैनल नरंद विश्यू करमा को जोईन करने के लिए सबसे पहले आप टेलिग्राम पर जाएए नरंद विश्यू करमा लिकर सर्च कर ये हमारा चैनल आ जाएगा उससे आप जोईन कर लीजिए हम अपने चैनल पर 9th, 10th, 11th, 12th से सम्मद्ध महत्पूर जानकारी सेर कर देते हैं तो बढ़ते हैं आज के अपने टॉपिक की ओर मैथमेटिक से मैथ या गड़ते से कम किये गए टॉपिक से बिसेबस्तू, पाठिकरम, लेशन, अध्याय, कक्ष नौ, बिसेगड़ते, ब्लुप्रेंटे से कम किये गए टॉपिक से बिसेबस्तू, पाठिकरम, लेशन या अध्याय किलास नौ, मैथमेटिक से मैथ या गड़ते, ब्लुप्रेंटे से हटाए गए टॉपिक से बिसाबस्तू लेशन या पाठक्रम तो सबसे पहले से में दिया गया है एकाई पर कम के गए अध्याय बिसाबस्तू की नाम हम जो है जानकारी दे रहे हैं यह एंपी वोड़ की बूलूपरिंट की दे रहे हैं जानकारी एंपी बौड़ यदि आपको यह जानकर ये अच्छी लगती है तो वीडियो को लाइक कर दीजिए चैनल पाफस्टाम आए तो चलो को सब्सक्राइब कर लेजिए इसमें काई 4 दू चरों वाले रियाखी समी करने से 4.4 दू चरों वाले रियाखी समी करने का सम्पून अध्याए सम्पून अध्या रचनाय नाम का जो चेप्टर हटा दिया गया है मिदा 12 हीना थिए श्ट्रभुजों की यायद करने में हिरोन के सूत्रों के अरुप्रियों या ट॑पक से कम कर दिया जा चुका है अध्याय तेरा प्रिष्टिय चित्रफल और आयतन तेरे दिसमलो दो घनाव और घन के प्रिष्टिय चित्रफल तेरे दिसमलो तीन एक लंब ब्रतिय बेलन का प्रिष्टिय चित्रफल तेरे दिसमलो छे घनाव घन का आयतन तेरे दिसमलो साथ बेलन यह चार टॉपिक्स आपके हटाई जा चुकी है अध्याया 15 प्रायक्ता संपूर्ण टॉपिक्स कम कर दिया जा चुका है अध्याप इसका स्कीन शॉट लेना चाहें तो इसकीन सॉट ले सकते हैं नमस्कार मित्रों जैमातादी राधे राधे जैसी राम